Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. जून में आपने फुटबॉल लिली की फ्लावरिंग की वीडियो तो देखी ही होगी, अगर अभी तक चेक नहीं की है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। इन प्लांट से हमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग मिली और अभी आप ग्रोथ भी देख सकते हैं। पहले उसमें फ्लावर्स आ गए थे और बाद में लीव्स आई। लीव्स भी आप देख सकते हैं कितनी हेल्दी हैं, ग्रीन हैं और प्लांट भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं। तो अभी इसमें कुछ सीड हमें कुछ दिन पहले दिखाई दिए तो हमने इसको थोड़ा छुपा कर रख दिया था, क्योंकि बंदर इसको देखते तो एकदम इसको तोड़ जाते, प्लांट को भी तोड़ जाते और जो इसमें सीड्स बन रहे हैं उनको भी तोड़ जाते। तो ये जो साथ में सूखी हुई टहनियाँ आपको दिख रही हैं, ये ही वो फ्लावर स्पाइक हैं जो कि अब सूख चुकी हैं। तो जब उस पर सीड्स नहीं बनने होते तब वो फूल खिलकर उसकी जो फ्लावर स्पाइक होती है वो सूख जाती है। लेकिन अगर उसमें सीड्स बनने होते हैं तो फिर वो फ्लावर स्पाइक ग्रीन भी रहती है। तो इस पे जो सूखी हुई स्पाइक है इस पे एक ही सीड अभी बना था और वो भी अब रेड हो चुका है, यानी कि तैयार हो चुका है। तो इसको तो हम हार्वेस्ट कर लेंगे और कुछ और सीड्स हैं जो कि बन रहे हैं। तो हमारे इन प्लांट्स में सभी में फ्लावरिंग हो गई थी। जब तक बल्ब हेल्दी नहीं होंगे तब तक उसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। और हर फ्लावर स्पाइक से भी सीड्स नहीं बनते हैं, किसी किसी फ्लावर स्पाइक में ही सीड बनते हैं। जैसे कि हमारे एक फ्लावर स्पाइक में तो सीड पककर तैयार भी हो गया, तो अभी इसको हम हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं। और जो एक फ्लावर स्पाइक है उसमें अभी दो सीड्स बन रहे हैं। तो ये मटर के दाने जैसे होते हैं कुछ कुछ। लास्ट टाइम भी हमने आपसे शेयर किया था, लेकिन उसका जो सीड हमने कलेक्ट किया था वो रखा रहा काफ़ी टाइम तक और फिर वो जेली के जैसा था, जैसे जेली होती है। हमने शायद आपको खोल कर दिखाया भी हो उस वीडियो में उस सीड को, तो अभी याद नहीं है सही से, लेकिन वो जेली के जैसा होता है। तो वो रखा रखा अपने आप ही ड्राई हो गया था। हो सकता है वो टाइम से पहले हार्वेस्ट कर लिया हो, लेकिन ये रेड वाला जो सीड है ये तो अपने आप ही टूट कर गिरा हुआ था, यानी कि जो ब्राउन टहनी है वो अलग हो चुकी है, सूख चुकी है, तभी हमने इसको हार्वेस्ट किया। अभी इसमें दो और ग्रीन सीड हैं जो कि अभी ये पूरा ग्रीन है, तो इसको तो हम अभी हार्वेस्ट नहीं करेंगे, ऐसे ही लगा रहने देंगे। जब ये रेड हो जाएंगे तब हम इनको देखेंगे। और जिस तरह से अभी हमने पहला वाला सीड कलेक्ट किया बिल्कुल वैसे ही करेंगे जब ये पूरी तरह से प्लांट पर ही सूख जाएगा। वैसे तो इस सीड से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जितने भी बल्ब वाले प्लांट्स होते हैं, फुटबॉल लिली है, एमेरिलिस लिली है या कोई भी ऐसा प्लांट जो कि मल्टीप्लाई हो जाता है रूट से, तो वो उसको आप वैसे ही ग्रो कीजिए। जो कटिंग से ग्रो होते हैं उनको कटिंग से ग्रो कीजिए, जो बल्ब से मल्टीप्लाई हो सकते हैं, बल्ब से प्रोपगेट हो सकते हैं, उनको बल्ब से ग्रो कीजिए। अब देखिए इसमें भी ये बेबी बल्ब बनते जा रहे हैं, यानी कि एक बल्ब से दूसरा बल्ब तैयार हो जाता है। और इसके बारे में हमने आपसे वीडियो शेयर की हुई है। जब हम इनको बाहर निकालते हैं सॉइल से, जैसे कि जब सर्दियां ख़त्म होने को होती हैं तब इसको जनवरी फरवरी के आसपास हम मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं, फिर रेस्ट करने देते हैं और फिर दोबारा से इनको हम लगभग अप्रैल के समय में ग्रो कर लेते हैं। तो उसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो अभी प्लांट्स काफ़ी हेल्दी हैं और ये ग्रीन लीव्स ही हेल्प करती हैं बल्ब को हेल्दी बनाने में, क्योंकि अगर ये अच्छे से ग्रोथ करेंगी तो फोटोसिंथेसिस होगा, फोटोसिंथेसिस होगा तो फूड बनाएगा प्लांट, और फूड बनाएगा तो बल्ब हेल्दी होंगे। ये कुछ बेबी प्लांट्स हैं जो कि लास्ट ईयर के हैं और ये देखिए पूरा ग्रो बैग इसका फट चुका है जो कि आटा बैग से हमने तैयार किया हुआ था। इस बार हमने इसको बाहर भी नहीं निकाला और इसमें दो तुलसा जी के पौधे, एक रामा और एक श्यामा तुलसा जी, यानी हरी वाली और काली वाली तुलसा जी इसमें ग्रो हो गई हैं, जिसको हमने होने दिया। अभी देखते हैं, अभी इसको निकालने का टाइम नहीं है क्योंकि अभी इसका ग्रोइंग टाइम है, तो इसको ऐसे ही रहने देंगे। लगभग जनवरी फरवरी के आसपास इसको निकालेंगे, तब तक ऐसे ही चला देंगे इसको थोड़ा धागा वागा बांध कर। बाकी इसमें ये दो तुलसा जी के पौधे हैं, इनसे जो सीड्स गिरेंगे उनसे नए नए पौधे अपने आप जर्मिनेट हो जाएंगे, तो फिर उनको हम अलग शिफ्ट कर देंगे। ये कुछ और बल्ब हैं जो कि इस बार हमने जो हेल्दी बल्ब, मदर बल्ब निकाले थे मिट्टी से बाहर, तो उसमें जो जितने भी बेबी बल्ब थे वो इस छोटू से पॉट में लगा दिए थे। और आप देख सकते हैं इस छोटे से पॉट में भी ये ग्रोथ कर रहे हैं। तो इसमें ज़्यादा ग्रोथ तो नहीं हो पाएगी क्योंकि फैलने के लिए जगह चाहिए, लेकिन फिर भी हमने इसको इसमें लगा दिया था, एक्स्ट्रा थे थोड़े। और ये इसमें बालसम का एक पौधा ग्रो हो गया, इसको या तो हम अलग से निकाल के दूसरे पॉट में शिफ्ट कर देंगे। बाकी ये एक्स्ट्रा हैं तो ये इसमें ग्रोथ करते जा रहे हैं। इनको भी हेल्दी होने में एक दो साल लग जाते हैं। अगर सही से इसको जगह मिल जाए फैलने की तो ग्रोथ अच्छी कर लेंगे ये एक से डेढ़ साल के अंदर ही। अभी ये जो सीड है इसको हम ऐसे ही रखा रहने देंगे और देखते हैं ये सूखने के बाद कैसा होता है। उसके बाद का रिजल्ट आपसे शेयर करेंगे। बाकी बल्ब से आप प्रोपोगेट कर सकते हैं। कोई क्वेरी हो तो पूछेगा। Thank you.